अगर बात महेंगी चीजे और वस्तू की होती है तो सबसे पहला नाम आपके मन में सोने कही आता है सोना वास्तों में महेंगी वस्तों में ही गिना जाता है और कई देशों में सोना तो उनके राजश्यू का हिस्सा भी होता है पूरी दुनिया इस धातू की दिवानी है बलकि आप किसी से भी पूछे जि दुनिया की सब्से महेंगी वस्तू क्या है तो कईयों का जवाब उसमें से सोने होई होगा लेकिन क्या आप जानते हैं दुनिया की कई ऐसी चीजे हैं जो सोने से भी कई गुना ज्यादा महंगी हैं नहीं जानते चलिए आज हम आपको उन चीजों से रूबूरू करवाते हैं जिनकी कीमत सोने से कई ज्यादा है इन में से आखरी वस्तु की कीमत तो इतनी है कि हम तो क्या कई देशों की सरकार भी मिलकर अक्से नहीं खरी सकती है नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है यंसाई के एक और बहतरीन एपिसोड में आज की एपिसोड में मैं आपको दुनिया की कुछ बहुत ही कीमती चीजों के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तो मेरा आपसे निवेदन है कि आप प्रिप्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे जिससे होगा ये कि मेरी आने वाली सबीव वीडियो आप टाइम टू टाइम देख पाएंगे पोकिन या जहरीला नशा कई देशों के युवाओं को खा चुका है या कई देशों में बैन भी है लेकिन इसकी लट कोई सस्थी नहीं होती इसके एक ग्राम भी कीमत 5,000 से लेकर 8,000 रुपाय तक होती है अगर इस हिसाब से देखा जाये तो 10 ग्राम पोकिन की कीमत 50,000 से लेकर 80,000 रुपाय तक होती है जो की सोने की कीमत से बहुत ही ज्यादा है है रोइन दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाग नशा है रोइन ना सिर्फ शरीर पर बलकि जेम पर भी बहुत भारी पड़ता है इसकी कीमत 8,000 रुपाय से लेकर 12,000 रुपाय तक 30 ग्राम होती है सोने से इसका आकरण करें तो इसके 10 ग्राम की कीमत 1,020,000 रुपाय प्रति 10 ग्राम होती है जो की सोने की कीमत से करीब 4 गुणा तक ज्यादा है प्लैटीनम आज के दोर में या हर किसी की पसंद बना हुआ है प्लैटीनम के एक ग्राम की कीमत 35,000 रुपए तक होती है प्लैटीनम का इस्तिमाल कैंसर की दवाईयों को बनाने में भी किया जाता है और यही वज़ा भी होती है कि कैंसर की दवाईयों इतनी महेंगी होती है रोहोडियम प्लैटीनम के परिवार से ही इसका तालुक है इसका ज्यादा तर इस्तिमाल लगज़री गाड़ियों के इंजन को बनाने में किया जाता है या इंजन में कारबन बनने से रोकता है अगर इसकी कीमत की बात करें तो इसकी कीमत कई गाड़ियों के महेंगे होने की भी वज़ा है रोहोडियम के एक ग्राम की कीमत 55,000 रुपाई से भी ज्यादा है प्लूटोनियम प्लूटोनियम किसी भी परमाणू हत्यार बनाने या इस्तिमाल करने में सबसे जरूरी चीज़ होती है वर्ल्ड नुकलियर एसोसियेशन के मताबिक या दो प्रकार का होता है पहला वैपन्स ग्रेट दूसरा रियक्टिव ग्रेट सोचिए दुनिया भर के वग्यानिक जिस परदार्थ की पीछे हूँ उसकी कीमत क्या होगी सिर्फ एक ग्राम प्लूटोनियम की कीमत करीब तीन लाख रुपा है जो की सोने की कीमत से सो गुना ज्यादा है डाइमंड इसके बारे में तो हम सबी जानते हैं सोने से कई ज्यादा पसंद करे जाने वाले इस पत्थर की एक ग्राम की कीमत आठ लाग रुपाए से भी ज्यादा है अकसर इसे कैरट के हिसाब से ही बेचा जाता है अगर इस हिसाब से हम देखे तो एक कैरट का मतलब द.2 ग्राम होता है ट्राइटियम या एक रेडियो एक्टिव परदार्त है इसका इस्तेमाल ठियेटर, अस्पताल, स्कूल और कई आफिसों में एक्जेट साइन मनाने में किया जाता है इस साइन की खास बात यह होती है कि यह हमेशा ही हरे रंग में चमकता रहता है इसके एक ग्राम की कीमत बीस लाख रुपाई से ज्यादा है अगर सोने की कीमत से इसकी तुलना करें तो या सोने से करीब साथ सो गुना ज्यादा महेंगा है फैफनियम और टैंटोलम एसो मर्स पर्माडू रियक्टर को थंडा रखने के काम में आने वाले इन दोनों परदार्तों पर वेग्यानिकों का बहुत पैसा खर्च होता है इसके एक ग्राम की कीमत किसी के भी पसीने छोड़ा सकती है एक ग्राम हैफनियम और टैंटोलम एसो मर्स को खरीदने के लिए एक अरब रुपए से भी ज्यादा पैसे खर्च करने होंगे एंटी मैटर एंटी मैटर एक बेहदी खास परदार्त है कई देशों के वेग्यानिक इस पर बहुत रिसर्च कर रहे हैं इसके बारे में कहा जाता है कि यदी या काफी मातरा में मिल जाए तो भविश में इर्दन की समसिया और स्पेस ट्रैवल बहदी आसान हो जाएगा मगर यह इतना महेंगा है कि पूरी दुनिया में या एक ग्राम जितना भी शायदी किसी के पास हो वग्यानिक ग्रैन स्मित ने इसके एक ग्राम की कीमत करीब 25 बिलियन डॉलर आकी है जो कि या भारती रुपियों में करीब 2 लाग करोड के बराबर बैड़ता है और नासा के वग्यानिकों ने तो इसकी कीमत करीब 55 ट्रिलियन डॉलर आकी है जो इतना है कि भारत जैसा देश शायद ही से कभी खरीच सकेगा